इस वीडियो के अंदर हम जेएम FlexiCap Fund के बारे में इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि पिछले एक साल में इसने 66.7 परसेंट का रिटर्न दिया, पिछले तीन सालों में 33.09 परसेंट का, पिछले पांच सालों में 28.82 परसेंट का, पिछले आठ सालों में 22.39 परसेंट का, और जब से ये डायरेक्ट ग्रोथ प्लान इसका बना है इसने 20.34 परसेंट का रिटर्न दिया है। पिछले एक साल में नंबर वन पे है रिटर्न के मामले में, पिछले तीन सालों में नंबर वन पे है रिटर्न के मामले में, पिछले पांच सालों में नंबर दो पे है रिटर्न के मामले में, और पिछले आठ सालों में नंबर दो पे है रिटर्न के मामले में अपनी कैटेगरी में। तो ऐसा कैसे है, क्यों है, क्या हमें इस फंड के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए? तीन साल पहले तक फंड जरूर था लेकिन इसके बारे में कोई चर्चा नहीं थी, फंड का परफॉर्मेंस भी अच्छा नहीं था, तो इसके बारे में डिटेल में जितना हो सके समझने की हम कोशिश करेंगे इस स्कीम के बारे में। अच्छा, इस फंड की अगर हम एसआईपी Returns की बात करते हैं तो वहां पे भी कोई कमी नहीं। पिछले एक साल में एक flexi cap mutual fund scheme होते हुए 74.77% का एक्सआईआरआर रिटर्न है 24 जुलाई तक की अगर हम बात करते हैं तो एक्सआईआरआर रिटर्न। इसके बाद दो सालों में 58.01 परसेंट का एक्सआईआरआर रिटर्न है, तीन सालों में 43.91 परसेंट का, पांच सालों में 35.9 परसेंट का एंड 10 सालों में 23.73 परसेंट का एक्सआईआर रिटर्न है, मतलब एसआईपी रिटर्न है। तो एसआईपी Returns भी यहाँ पे काफी तगड़े हमें देखने को मिल जाते हैं। Returns तो काफी तगड़े आपने सुन लिए, बट एक जो कंसर्निंग पॉइंट है इस स्कीम को लेके वो मैं वीडियो में आगे बात करूंगा जब हम उस टॉपिक पे आएंगे तो कि क्या दिक्कत है और क्या चीजें आपको देखकर समझ के चलनी है इस स्कीम के अंदर में। सबसे पहले अगर इस स्कीम की हम बात करते हैं तो ये स्कीम पहले एक मल्टी कैप, मतलब जब सेबी ने पूरा एक रेगुलेशन बनाया, कैटेगराइजेशन किया स्कीम्स का, तो ये फ्लेक्सी कैप स्कीम बन गई। पहले ये मल्टी कैप स्कीम ही थी क्योंकि उससे पहले 2018-19 से पहले मल्टी कैप स्कीम्स ही थे, 2018-19 के बाद फ्लेक्सी कैप बने हैं। तो यहाँ पे इस स्कीम डायरेक्ट ग्रोथ प्लान है तो एक एक 2013 को बना है, इसका जो रेगुलर प्लान था वो 2008 में आया था। इसके बाद एक हजार रुपए से लमसम कर सकते हैं, उसके बाद सौ रुपए से टॉप अप कर सकते हैं, एसआईपी भी कर सकते हैं। 0.43% का, सिर्फ और सिर्फ 0.43% का एक्सपेंस रेशियो चार्ज करती है, बहुत कम है। जेएम के जो बाकी भी mutual funds है वहां पे स्मॉल कैप वगैरह में भी जो एक्सपेंस रेशियो है वो बहुत कम ये चार्ज करती है छोटी स्कीम होने के बावजूद। यहाँ पे जो देखने की चीज है वह है कि इसका टोटल एसेट साइज 3000 करोड़ प्लस हो चुका है, तो काफी लोग अब इसके अंदर में पैसा डाल रहे हैं, थोड़ा सा भरोसा दिखा रहे हैं इसके अंदर में। टर्नओवर रेशियो जो है फंड का वो 138.49% पहुंच चुका है, जो कि काफी हाई टर्नओवर रेशियो है। यहां से हमें क्या समझ में आता है कि ये जो स्कीम है काफी फ्रीक्वेंटली बाय एंड सेल कर रही है।
वैल्यू इन्वेस्टिंग नहीं कर रही है, बाई एंड होल्ड वाला फॉर्मूला ये फॉलो नहीं कर रही है, बाई एंड फॉरगेट वाला फॉर्मूला नहीं कर रही है। जैसे संदीप टंडन जी कहते हैं नेवर मैरी ए स्टॉक, तो उसी टाइप का ये कुछ फॉर्मूला यहाँ पे फॉलो कर रही है। बहुत ही तेजी से बाइंग एंड सेलिंग अपने पोर्टफोलियो के अंदर चेंजेस कर रही है। एग्जिट लोड जो फंड का है वो वन परसेंट है। अगर 30 दिन के अंदर अंदर में आप विड्रॉ कर लेते हो तो वन परसेंट का है, और 30 दिन के ऊपर विड्रॉ करोगे तो कोई मुझे लगता है यहाँ पे एग्जिट लोड नहीं होगा। सिर्फ 30 डेज की ही लिमिट है, काफी अच्छी चीज है। अगर आपका माइंड चेंज होता है और आप निकालना चाहते हो पैसा तो एक परसेंट का नुकसान आपको नहीं भुगतना पड़ेगा। जो टॉप सेक्टर्स हैं जहां पे इस mutual fund ने इन्वेस्ट किया तो सबसे ज्यादा इसने बैंक्स के अंदर इन्वेस्ट किया थर्टीन परसेंट के पास। इसके अलावा कंस्ट्रक्शन के अंदर में इन्वेस्ट किया है, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर जो सेक्टर है उसको कैटर करने की कोशिश की गई है। इसके अलावा अगेन फाइनेंस के अंदर में सेवन परसेंट का और इन्वेस्टमेंट है, तो बैंक और फाइनेंस मिला के ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट का इन्वेस्टमेंट है। और ये ट्रेंड रिसेंटली हमने देखा है लगभग सारे mutual funds ही फाइनेंस सेक्टर की तरफ मूव कर रहे हैं। इसके अलावा ऑटो के अंदर फाइव परसेंट है, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट हो गया, सीमेंट एंड सीमेंट प्रोडक्ट हो गया, आईटी सॉफ्टवेयर हो गया, फार्मा हो गया, लेजर सर्विसेज हो गया, ऑटोमोबाइल्स। तो मेजरली जो टॉप टेन सेक्टर्स हैं वहां पे हमें फाइनेंस सेक्टर का डोमिनेंस दिखता है, प्लस इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर का डोमिनेंस दिखता है, क्योंकि सीमेंट की बात करते हैं, ऑटो कंपोनेंट्स भी आ जाता है थोड़ा बहुत, क्योंकि ऑटो का यूज तो होता ही है इंफ्रा में। इसके अलावा कंस्ट्रक्शन का यूज हो जाता है, ऊपर से फाइनेंस का भी यूज होता है इंफ्रा में, लोन देने के लिए, डेवलपमेंट के लिए, तो इनका डोमिनेंस हमें देखने को मिलता है। तो ये जो फंड है वो फाइनेंस सेक्टर के अंदर एंड इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के अंदर काफी ज्यादा बुलिश है इस टाइम पे। अगर स्टॉक्स की भी बात करते हैं टॉप टेन होल्डिंग्स की, तो सबसे ज्यादा पैसा एचडीएफसी के अंदर डाला गया है, सेकंड सबसे पैसा, ज्यादा पैसा आईसीआईसीआई के अंदर गया, डाला गया है, और थर्ड सबसे ज्यादा पैसा एसबीआई के अंदर डाला गया। तो तीनों बैंक ही हैं और इन तीनों का मिला के दस परसेंट से ऊपर की होल्डिंग हो जाती है। देन इन्फोसिस आ जाता है हमारे पास, महिंद्रा एंड महिंद्रा आ जाता है, देन ब्लू स्टार, इसके अलावा हमारे पास Texmaco rail and engineering limited, Larsen and Toubro, ट्रेप्स आ जाता है, एंड देन ग्रासिम इंडस्ट्रीज। तो ये इसके टॉप टेन होल्डिंग्स थे। यहां से भी क्लियरली हमें ऑटो, फाइनेंस एंड इंफ्रा ये सारी चीजें देखने को मिल जाती है टॉप टेन होल्डिंग्स में। इस फंड का कंपैरिजन अगर हम जो बीएसई 500 इंडेक्स है, निफ्टी 500, बीएसई 500 दोनों सेम ही इंडेक्स होते हैं। इसके अलावा जो फ्लेक्सी कैप की कैटेगरी एवरेज रिटर्न है उसके साथ अगर हम कंपैरिजन करते हैं इस स्कीम का, तो पिछले एक साल में 66% का रिटर्न इस स्कीम का रहा है। Category average return flexi cap का रहा है यहाँ पे 38% का। समझ रहे हो कितना बड़ा डिफरेंस है। और जो बीएसई 500 है वो 34% का उसका रिटर्न रहा है। थ्री इयर्स में 33% का इस स्कीम का रिटर्न रहा है। फ्लेक्सी कैप कैटेगरी का 18% एंड बीएसई 500 का भी 18%। फाइव इयर्स में 28% का रिटर्न रहा है इस स्कीम का। कैटेगरी एवरेज फ्लेक्सी कैप का रहा है 20% का एंड बीएसई 500 का 19% का। एंड 10 सालों की बात करते हैं तो 20% का इसका रिटर्न रहा है, इक्विटी फ्लेक्सी कैप का 15 परसेंट का रिटर्न रहा है एंड बीएसई 500 का 13 परसेंट का है। तो समय जैसे जैसे दूर जा रहा है वैसे वैसे मार्जिन बहुत ज्यादा बढ़ जा रहा है। अब एक चीज मैं बता दूं कि ये फंड हमेशा से ही इतनी तगड़ी परफॉर्मेंस नहीं दिखा रही थी। हमें अभी 10 साल 8 साल में इसका रिटर्न तगड़ा दिख रहा है, लेकिन वो इसलिए दिख रहा है क्योंकि पिछले तीन सालों में इस स्कीम ने काफी ही तगड़ा परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखा दिया और जिस कारण से पीछे के भी जो इसके Returns है वो काफी अच्छे यहाँ पे दिखने लगे हैं। तो तीन से चार सालों में जो परफॉर्मेंस इसकी राइज हुई है अचानक से, और उसी कारण से एयूएम भी राइज हुआ है और इस कारण से पीछे के भी इसके परफॉर्मेंस पांच साल आठ साल दस साल के भी ऊपर उठे हुए दिख रहे हैं। लेकिन ये जो एक्सट्रीम परफॉर्मेंस आई है वो पिछले ही कुछ समय में जेएम mutual funds के स्कीम्स के अंदर आई है। इसके अलावा अब एक चीज जो कंसर्निंग पार्ट है उसकी बात कर लेते हैं। तो इस स्कीम का अगर आप मार्केट कैप वाइज एलोकेशन देखोगे तो स्मॉल कैप के अंदर 36.11 का एक्सपोजर है, लार्ज कैप के अंदर 37.99 परसेंट का और मिड कैप के अंदर 20 22.83 परसेंट का। तो ऑलमोस्ट जितना investment इसने लार्ज कैप के अंदर करके रखा है उतना ही investment स्मॉल कैप के अंदर करके रखा है। और अगर स्मॉल एंड मिड कैप की investment टोटल मिला ले तो यहां पे 60 परसेंट के आसपास भी 50-60 परसेंट के आसपास पहुंच जाती है। समझ रहे हो? एवरेजली अगर हम बात करते हैं फ्लेक्सी कैप स्कीम के अंदर में तो लार्ज कैप के अंदर एवरेजली 60 परसेंट के आसपास रहता है। 55 परसेंट से तो ऊपर लगभग मेजोरिटी में सारे FlexiCap Fund का एक्सपोजर रहता है लार्ज कैप में। ये इक्का दुक्का funds में से एक है जिसका स्मॉल एंड मिड कैप के अंदर एक्सपोजर 60 परसेंट के पास है और लार्ज कैप के अंदर एक्सपोजर 35 परसेंट के पास है। तो ये एक बड़ा डिफरेंस है बाकी FlexiCap Fund में और इस FlexiCap Fund में। चाहे हम एचडीएफसी की बात करें, चाहे हम क्वांट की बात करें, चाहे हम पराग पारिख FlexiCap Fund की बात करें, सभी के अंदर में जो लार्ज कैप के अंदर जो एक्सपोजर है वो 60 परसेंट के अराउंड रहता है। और इसीलिए कहा भी जाता है कि भाई आपको वॉलेटिलिटी कम चाहिए तो फ्लेक्सी कैप के अंदर कर लो, क्योंकि वो तो लार्ज कैप के अंदर ही इन्वेस्ट करके रखते हैं। बट यहाँ पे ये एक FlexiCap Fund हमारे पास निकल के आता है जिसका majority investment small and mid cap की तरफ जा रहा है। अब ये जो मार्केट कैप वाली एलोकेशन है इसका असर स्कीम का जो डेटा है उस पर पड़ता है, स्टैटिस्टिक्स है उस पर पड़ता है। अगर लास्ट टू इयर्स की स्टैटिस्टिक्स हम देखते हैं, क्योंकि मिड स्मॉल कैप के अंदर काफी एक्सपोजर स्कीम ले रही है और ले भी सकते हैं क्योंकि FlexiCap Fund है, फ्री छूट है, जहां चाहे investment कर सकती है। तो यहाँ पे इसका जो अल्फा जनरेशन है वो काफी तगड़ा है। पिछले दो साल में लगभग 18 परसेंट का अल्फा जनरेट इस स्कीम ने किया है, जो कि बहुत जबरदस्त, बहुत तगड़ा है। लेकिन उसी अल्फा के अगेंस्ट में इस स्कीम की जो वॉलेटिलिटी है वो भी बहुत तगड़ी है, बहुत ज्यादा है। ये जो बीएसई 500 आप कहो इंडेक्स, उससे 1.05 परसेंट मतलब 0.5 परसेंट ज्यादा वॉलेटाइल, 0.6 परसेंट ज्यादा वॉलेटाइल है। बीटा वन का मतलब होता है इंडेक्स के बराबर की वॉलेटिलिटी। बीटा से जितना कम होगा स्कीम की वॉलेटिलिटी, स्कीम का बीटा जितना कम होगा उतना कम वॉलेटाइल और वन से जितना ज्यादा होगा बीटा स्कीम का उतना ज्यादा वॉलेटाइल। तो नॉर्मली जो स्कीम्स रहती हैं उनका जो बीटा फ्लेक्सी कैप के अंदर भी रहते हैं तो 0.8 मैक्स टू मैक्स चला गया तो 0.9 पहुंच गया, लेकिन वन से ऊपर का बीटा फ्लेक्सी कैप कैटेगरी में बहुत ही कम हमें देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पे हमें वन से ऊपर का बीटा देखने को मिला, मतलब फंड के अंदर बहुत ही एक्सट्रीम लेवल की वॉलेटिलिटी पिछले दो सालों में रही है। इसके अलावा बात करते हैं हमारे पास जेंसन अल्फा हो गया, इसके अलावा Sharpe ratio, Treynor ratio, information ratio, Sortino ratio, ये सारे ही रेशियोज फंड के काफी अच्छे हैं। अल्फा जनरेशन भी फंड का काफी अच्छा है। तो जिस हम जिस चीज की बात कर रहे थे, जो कंसर्निंग पॉइंट है इस स्कीम के लिए, फंड के बारे में सब कुछ बहुत बढ़िया है, लेकिन एक ही चीज है जो फंड के बारे में थोड़ी सी यहाँ पे समझने वाली चीज है कि फंड वॉलेटाइल बहुत ज्यादा है। Fund true flexi cap fund है, मतलब फ्लेक्सी कैप funds को जो आजादी मिलती है, ये स्कीम उस आजादी का फायदा उठा रहा है और mid cap and small cap में एक्सपोजर लेके अच्छे Returns बना के इन्वेस्टर को दे रहा है। अब इससे दिक्कत ये होगी कि स्कीम के अंदर में वॉलेटिलिटी बढ़ेगी, बाकी स्कीम्स के मुकाबले में ये स्कीम ऐसा लगेगा कि बहुत ज्यादा रिस्क ले रहा है, बहुत ज्यादा वॉलेटाइल है, लेकिन एक्चुअल में वही है कि बाकी स्कीम्स जहां 60% लार्ज कैप में एक्सपोजर लेके रखते हैं, ये 60% मिड स्मॉल कैप के अंदर एक्सपोजर लेके रखा है। तो ये इन्वेस्टर टू इन्वेस्टर डिपेंड करेगा। इस स्कीम में अगर कोई इन्वेस्टर इन्वेस्ट करना चाहता है तो उसे इस स्कीम को एक मल्टी कैप स्कीम की तरह समझ के इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि मिड कैप स्मॉल कैप का एक्सपोजर काफी बढ़िया है। यहां तक कि मल्टी कैप में भी 50% ज्यादा एक्सपोजर नहीं जाने देते हैं fund managers mid small cap का, और यहां तो 60% के पास टच करा के रखे हुए हैं, 1-2% कम होगा। तो इस स्कीम के अंदर अगर आप इन्वेस्ट करते हो रिटर्न के लिए तो आपको यह भी समझ कर चलना होगा कि फंड बहुत ज्यादा वॉलेटाइल होगा, बहुत प्राइसेस फ्लक्चुएट करेगी। जैसे स्मॉल कैप के अंदर, मिड कैप के अंदर आपको फ्लक्चुएशन देखने को मिलता है प्राइसेस में, डर लगता है कि अरे यार एक दिन में 2%, 4%, 5% गिर गया, फिर रैली भी उतनी ही आ जाती है। तो ये चीज आपको इस स्कीम के अंदर भी देखने को मिलेगी। तो ये चीज अगर आप समझ के चलते हो तो डेफिनेटली आप चॉइस बना सकते हो, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आप अपने एनालिसिस के अकॉर्डिंग, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के अकॉर्डिंग ही डिसीजन लेके इन्वेस्ट करें। लेकिन ये आपको हम समझ के चलना है कि फंड वॉलेटाइल बहुत ज्यादा होगा। अब बहुत सारे लोग का ये भी सवाल रहता है कि क्या ये स्कीम कोई स्कैम है, भाग जाएगा पैसा लेके? तो देखो ऐसा कुछ नहीं है। जितने भी mutual fund है जो सेबी के अंदर में आ रहे हैं वो सब के ऊपर एक ही तरह का रेगुलेशन रेस्ट्रिक्शन लागू होता है। तो जितना सेफ एसबीआई mutual fund है, जितना सेफ एचडीएफसी mutual fund है, या आप क्वांट को अगर मानते हो जितना रिस्की क्वांट mutual fund है या सेफ है, उतना ही risky safe JM flexi cap भी होगा आपके पैसों को लेके भागने के, अगर आप सोचते हो तो। इन्वेस्टिंग स्ट्रेटेजी कैसी है, तो ग्रोथ इन्वेस्टिंग फॉलो कर रहे हैं, काफी फास्ट फ्रीक्वेंटली चेंज करें अपने पोर्टफोलियो में।
तो सेफ्टी के मामले में जितने सेफ बाकी सारे mutual fund कंपनीज के अंदर आपका पैसा रहता है उतना ही सेफ इसके अंदर रहेगा। हाँ, investment के अंदर अगर आप देखो तो मैंने बताया कि काफी रिस्क लेके investment कर रहे हैं और अभी तक तो काफी बढ़िया स्ट्रेटजी इनकी चल रही है। तो आप अपनी राय इस फंड के बारे में नीचे कमेंट में जरूर देना। आ, काफी सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि इसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा, तो मैंने सोचा चलो वीडियो बना देते हैं। अच्छी लगी वीडियो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को।